जो बिहार की सबसे बड़ी समस्या है आपको ये बताएंगे कि आपके पंचायत में पांच सो से एक हज़ार लोगों को नया रोजगार का आउसर कैसे दिया जाएगा ताकि किसी गरीब के बच्चे को किसी नवीवक को रोजगार की तलास में बिहार अपना पंचायत अपना ब्लोग छोड़कर बाहर के राज्यों में जाकर मल्दूरी नहीं करना पर ति खाली वादा नहीं करेंगे कि हम आई तो दस लाख नवगरी दे दे रोगा देखले हो ख़ब दुनिया के बड़े बड़े देश में जो लोग चुनाव लड़ते हैं उनको खाली नहीं बताना होता है कि वो क्या करेंगे उनको ये भी बताना होता है कि कैसे करेंगे ताकि जनता को कोई ठोग न सके अब इरवाद देखा था नहीं कि जिस पार्टी के राज ने बिहार को रसातल में पहुँचाया उसी पार्टी का नया नेता नया लड़का कोहा कि हम दोस लाख नोकरी दे देंगे बिहार का जनता जाकर भोट भी दे दिया अब नोकरी नहीं खें मिलो लाठी जरूर मिलोता लईका जाता हो संद्र जाकबंगला चोरह पपिटाई होता ये नहीं करना है आप अमेरिका में अगर चुनाओ लड़िएगा तो आपको ये बताना पड़ता है कि दस लाख नोकरी अगर देने की बात आप कह रहे हैं तो इसको ये भी बताईए कि कैसे दीजिएगा तब इन दंतर मानेगी तो ये योजना बना कर जारी करेंगे जब पद्यात्रा खतम होई आपको ये योजना देरंगे आपके पास ये औसर होगा कि आप उसको देखिए जाचिए परक्षिए मुल्यांकन कीजिए ठीक लगे भरोसा बने तो उसको अपनाईए और नहीं ठीक लगे तो उसको फेक दीजिए